आज हम बनाएंगे गाजर का हलुआ वह भी बहुत आसान दरीक है कि इसके लिए हमें रफ्ली चौकी होई गाजर लिए आधा किलो उसमें हमने एक कब्दूर डाला है अब इसमें प्रेशर कूप करेंगे लो फ्लेम पे दो विसल तक अब कड़ाई में रिफाइंड ओल या ग कब दूद और डालेंगे इसको हम कवर करके दस मिनट तक लो फ्लेम पे जुनेंगे चलाते रहेंगे दस मिनट के बादे कि हमारा गाजर का कलर कितना बढ़ियां आ गया है यह अच्छे से बुन रहा है इसको मीडियम फ्लेम पे दो मिनट और बुनेंगे और देखिए कलर और अच्छा अगया अब इसमें आदा पपचीनी डालेंगे और मेडियम फ्लेम पे इसको हम 5 मिनट तक और बनेंगे और बस आपका हलवा रेडी होने वाला है तो इस तरीके से आप 10-15 मिनट में बहुत ही आसानी से बिना ग्रेट के हुए गाजर का हलवा बनाएंगे फिर इसको हम खुए इस तरीके से डेकुरेट करेंगे और यह रेडी है